कि नमस्कार दोस्तों हेल्थ अंटेक्नो में आपका स्वागत है आज जो मैं रिव्यू करने जा रहा हूं यह पतंजी लिगा केज कांती मिल्क प्रोटिन सेंपू अगर हम इसकी पैकेजिंग की बात करें तो 200 ml की जो पैकेजिंग है और इसका जो प्राइज है 95 रुपीज है जो इसका प्राइज है इसलिए जो यह मार्केट में अवेलबल है चाहे तो आप इसको जो ओनलाइन जो परचेज कर सकते हैं इसक्रिप्सिन में आपको जो इसका लिंक मिल जाएगा अब बात कर लेते हैं इसमें की इंग्रेडियंस की जो इसमें यूज किये गए हैं इसमें बिरिंगराज, महंदी, नीम, तुलशी और धिरतकुमारी जो इसके में की इंग्रेडियंस है जो इसमें यूज किये गए हैं कमपोजिशन जो आप कर सकते हैं वीडियो को जो मिन करके तकरीबन जिनके बाला जो रॉफ हैं ड्राइ हैं उनके लिए सबसे बहतर प्रोड़क्ट है ये बालों के health के लिए जिनके बाला जो काफ़ी dry रहते हैं फ्रीजी रहते हैं roughness रहती है बालों में तो उनके लिए जो सबसे अच्छा product है ये तरह करीबे ने जो इसको use करने से आपके जो बालों के roughness जो चली जाती है आपको जो extra conditioner के जो इसमें जूरत मैसूस नहीं होती है अब बात कर लेते हैं इसके texture की तो ये जो बोकला ये फ्लिप्टोप कैप के साथ जो आती है creamy white is इसका texture है इसली जो आपकी बालों में जो ये apply हो जाता है और जो ये आपके बालों में जो अच्छे काशी है जो फॉर में जो create कर देता है अपते में जो आपके जो इसको दो या थ्री टाइम से जो use कर सकते हैं और ये जो आपके बालों के जो hair falls है उसमें जो काफी हथ तक जो आपके मदद करते हैं क्योंकि इसमें जो natural key ingredients जो यूज केंगे हैं जो जैसे कि भेरिंग्राज धृत कुमारी ऐलो विरा इसमें यूज केंगे बेरिंग्राज है जो hair growth के लिए जो काफी है जो helpful है और धृत कुमारी है जो आपके बालों का जो काफी है तक जो moisturize करता है और इसमें जो vitamin E का भी जो यूज किया गया है जो आपके बालों का जो moisturize करता है तो तक्रीबन जो सेंपू को यूज करने से आपके बालों को जो रफना से जो चली जाती है और जो आपके बाला जो काफी सोफ्ट और मेनेजिबल है जो आपको महसूस होंगे फर्स्ट वोस से यह बिल्कुर एक नेच्रल सेंपू है बाकी यह SLS जो फ्री नहीं है और पेरा बीना जो फ्री नहीं है अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक और से रजो करना अगर आप मेरी चैनल पर नहीं है तो चैनल को जो सब्सक्रेब करना ना भूल लें आलते हैं टेकनों को साथ बने रहने के लिए धन्यवाद